हेलो गाइस असलाम अलेकूं वेल्कम बैक माई यूटूब चैनल कैसे हैं आप सब लोग माशाला से मैं बेच्छी हूँ तो आज बन क्या है बिर्यानी तो यह अम्मी जा रही है इसको पैक करने तो आज यह बाटी जाएगी बिर्यानी माशाला इदी की बिर्यानी कासिम को लग गई है देखके भूख नाव में जारी इसके खुश्बू माँ रहा है बिर्यानी खाने के लिए तो यह देखिए पैक हो गई है बिर्यानी एक एक डिब्बे के साथ अंदर उसके खजूर रख दिया है और यह बॉटल एक एक है स्लाइस की तो यह पैक हो गई है जा रही अब बटने अब मी निकालती जाती हम लोग पैक कर रहते हैं तो पापा जा रहे है बाटने तो हम लोग आगए हैं मेरे महले में उनके क्या कुरान खुआनी थी तो वहाँ पर हम लोग ने एक एक बारा पड़ा और फिर रोजा खुलाया था उन्हों ने रोजा भी खुला पर बाद में खाना था खाना भी खाया, फिर लिफाफे में उन्होंने 100-100 रुपए भी दिये, चूड़ी के लिए पैसे हर साल वो कराती है, हम लोग उनके के हर साल जाते हैं, माशालला बहुत ही अच्छे लोग हैं, बहुत मौबत और बहुत मिजास वाले हैं, हमारे महले में रहते हैं, तो ये दे उन्होंने खाना खाया, खाने में देखिए, मटब लाओ चावल थे, बिर्यानी वाले और चिकन का साला था, चपाती थी, और फिर उन्होंने मीठे में गुजिया रख दी थी, तो हम लोग आए हैं, पालर, हम नमारे घड के करीब में हैं, ज्यादर दूर नहीं हैं, बहु तो मैं मेरी बावज, हम दोनों पालर आए थे, तो आज है अलविदा जुमा, आप लोग को अलविदा जुमा बहुत मुबारक हो, तो दीखिए, पापा और मेरे दोनों बच्चे माशालल से नमास पढ़े हैं, अलविदा की, तो ये देखिए, यहाँ पे मेंदी लगना श ये कल की तैयारिया हो रही है, सब बगो के रख दिया है, मटर है, चने है, ताला पिसके रख लिया है, रगडे के लिए कल रगडा बनाएंगे, तो अब इससे पीसके रख लिया है उसका मसाला, बी कुछ कए है, क्या कहरा है तो यह देखिए मम्मी ने भी मेंदी लगाई है तो देखिए कासिम पेने हाँ येलो कुटा और गाजी वाइट कुटा इन लोग ने भी बच्चों नमाज पढ़ी थी तो आपने देखा था गाजी कासिम तो अपनी मम्मा के साथ पढ़ी थे तो कासिम क्या खा रहे हैं तो कासिम लोली पॉप खा रहे हैं तो गाज़ आपको मेरी वीडियो कैसे लगी प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा तो आपको आपसे मिलते हैं फिर एद वाले व्लॉग में तो खुदा हब